देने गए थे बना लेने पड़ गए। गुलाल फिल्म का डायलॉग है जो कि दो हज़ार नौ में आई थी और रणसा उसमें ये लाइन कहता है। अनुराग कश्यप की गुलाल जब सिनेमाघर में रिलीज़ हुई तो ज़्यादा लोगों ने सिनेमा में जाके नहीं देखी, लेकिन धीरे धीरे बात चली कि फिल्म अच्छी है तो लोगों ने टोरेंट से डाउनलोड कर करके देखी। हो सकता है कि भाजपा के प्रवक्ता Tajinder Pal Bagga ने भी गुलाल देखी हो, ना देखी हो तो उन्हें देखनी चाहिए रणसा के इस एक डायलॉग के लिए जिसका जिक्र मैंने अभी थोड़ी देर पहले किया और जहां से हमारी बात शुरू होती है। बाकी लोग इस डायलॉग पर स्मित होकर के आगे बढ़ जाते हैं, लेकिन बग्गा इसे फील कर पाएंगे। अब इससे पहले आप इसका कोई भी तीसरा या चौथा मतलब निकालें, हम बता दें कि न रणसा की और न हमारी बात में कोई भी गंदगी या छिपा हुआ मतलब है। बात सिचुएशन की है जो पैदा हुई तेजिंदर बग्गा के एक ट्वीट से। नमस्कार, मैं हूं निखिल और आप देख रहे हैं The Lallantop. सारी बात शुरू होती है उन्नीस जनवरी दो हज़ार उन्नीस की रात ठीक ग्यारह बजे। ट्विटर में टाइम आदमी की सेटिंग के हिसाब से बहुत इधर उधर होता है, तो जो हम टाइम आपको बता रहे हैं वो बग्गा जी के ट्विटर अकाउंट के हिसाब से जो सेटिंग्स उनके डिवाइस पे होंगी, चाहे तो आप इसे बग्गा स्टैंडर्ड टाइम भी कह सकते हैं। एनीवेज, हम समय पर थे। उन्नीस जनवरी दो हज़ार उन्नीस की रात ग्यारह बजे तक पहुंच गए थे। इस वक्त Tajinder Pal Singh Bagga ने अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पर एक तस्वीर डाली। ये वो तस्वीर थी। बग्गा ने तस्वीर के साथ लिखा कुछ नहीं था, तीन इमोजी बनाए थे जिनके मुंह पर पट्टी होती है, लेकिन इमोजी के मुंह पर लगी पट्टी के बावजूद पब्लिक को समझने में ज़्यादा मेहनत नहीं लगी कि इसे मात्र एक संयोग कहा जाएगा वाली भाषा में बग्गा कह क्या रहे हैं। संयोग ये कि उन्नीस जनवरी को ही कोलकाता में mamata bannerjee और दीगर विपक्षी नेताओं की एक बहुत बड़ी रैली हुई थी, जिसमें arvind kejriwal ने जो कुछ कहा वो बहुत चर्चित हुआ और उसी रैली में केंद्र की भाजपा सरकार के खिलाफ विपक्षी एकता की कस्में खाई गई थी बहुत सारी। तो Bagga ji was like, you know what I mean. Bagga के ट्वीट पर तुरंत जवाब आने लगे। बात शेर और कुत्तों की थी तो लोग ऐसे कुत्तों की तस्वीरें पोस्ट करने लगे जो शेर जैसे दिखते थे। वो ये वाला मामला भी you know what I mean वाला ही था ना, फर्जी शेर टाइप का। लेकिन कुछ पढ़े लिखे लोगों ने मेहनत की और ये मालूम किया कि बग्गा की हजार शब्दों के बराबर वाली तस्वीर एक्चुअली क्या कहना चाहती है। दरअसल बग्गा की तस्वीर में शेर की जो दहाड़ है वो कुत्तों को हड़काने के लिए नहीं है, ये शेर एक्चुअली अपनी जान बचाने की जुगत में है, क्योंकि जो कुत्ते बग्गा वाली तस्वीर में हैं वो कभी अफ्रीका में शेर के शिकार के काम आते थे। कुत्तों की इस प्रजाति का नाम है Rhodesian Ridgeback. रिज का मतलब होता है पहाड़ी। Rhodesian Ridgeback की पीठ पर एक सीध में पीछे की तरफ उगे कुछ बाल होते हैं, जैसे कोई एक पहाड़ी सी हो, तो पीठ पर पहाड़ी जैसे बाल वाले कुत्ते का नाम पड़ा रिजबैक। Rhodesian आया रोडेशिया से। रोडेशिया उन्नीस सौ पैंसठ से उन्नीस सौ उन्यासी तक अफ्रीका में एक मुल्क था, उससे पहले भी होता था, ये नाम इतने टाइम तक के लिए था और उन्नीस सौ उन्यासी से हम इसे जिम्बाब्वे के नाम से जानते हैं। Rhodesian Ridgeback बड़ा बहादुर होता है और उसकी जो शिकारी प्रवृत्ति होती है, उसका जो किलर इंस्टिंक्ट होता है वो बहुत तगड़ा होता है। और ये सब इसलिए क्योंकि इसे कुदरत और इंसान ने मिलकर बनाया है। अफ्रीका के दक्षिण में रहने वाले खोई खोई कबीले के लोग हजारों सालों से ऐसे कुत्ते पाल रहे थे जो बड़े अग्रेसिव होते थे, जो बड़े रफ एंड टफ होते थे, रखवाली के काम भी आते थे और शिकार के भी।
और इनकी पीठ पर ये जो रिज होती थी वो उनका एक फीचर था, डिस्टिंक्टिव फीचर। जब यूरोप के लोगों ने अफ्रीका को खोजा और वहां बसने लगे तो अपने साथ यूरोप से कुत्ते भी ले गए। इन यूरोपियन कुत्तों के साथ khoi khoi कबीले के कुत्तों को ब्रीड किया गया, मानी दो अलग अलग नस्लों के मेल से एक नई नस्ल बनाई गई और ऐसा कई सारे केसेस में हुआ। उन्नीसवीं सदी के दौरान साउथ अफ्रीका में CHARLES DANIEL HELM नाम के क्रिश्चियन मिशनरी हुए थे और इनके पास में दो कुतियां थी, है ना। इसी इलाके में एक और साहब थे Cornelis van Rooyen नाम के। कॉर्नेलिस कुत्तों के शौकीन थे और एक ऐसी नस्ल तैयार करना चाहते थे जो अग्रेसिव हो, आक्रामक हो और डटकर रखवाली करे। तो कॉर्नेलियस ने अपने दो कुत्तों के साथ हेल्म की दो कुतिया को ब्रीड किया। इससे जो पपीज पैदा हुए, जो संतानें पैदा हुई, वो Rhodesian Ridgeback के पूर्वज बने। लगातार प्रयोगों और ब्रीडिंग से कुत्तों की जो नस्ल तैयार हुई वो बहुत बहादुर थी। इसके कुत्तों को अफ्रीका के कठोर माहौल में कोई दिक्कत नहीं होती थी क्योंकि वहाँ बहुत गर्मी होती है, रात को बहुत सर्दी हो जाती है। और सबसे बड़ी बात ये कि ये शेर या चीते जैसे बड़े जो शिकारी जानवर होते हैं, जो बिग कैट्स हैं, उनके आने पर भी दूसरे कुत्तों की तरह भागते नहीं थे, उल्टा उन्हें ही खदेड़ देते थे। इसलिए जब अफ्रीका में रोडेशिया और साउथ अफ्रीका के मैदानों में शेर और चीते का शिकार शुरू हुआ तो ये कुत्ते वहां पे खूब पॉपुलर हुए। इनका इस्तेमाल शेर या चीते को ट्रैक करने के लिए होता था। ये उसका पीछा करते थे और खदेड़ खदेड़ कर इतना थका देते थे कि उसे निशाने पर लेकर गोली मारी जा सके। तो इन्हें नाम मिला African Lion Hound और African lion dog. Van Rooyen के नाम पर इन्हें Van Rooyen's lion dog भी कहा गया। लेकिन जब उन्नीस सौ बीस से तीस के बीच ये नस्लें स्टैंडर्डाइज हो रही थी, माने इन्हें एक संकर नस्ल की जगह एक अलहदा प्रजाति के तौर पर रजिस्टर करवाया जा रहा था, तो इसके लिए एक स्टैंडर्ड नाम भी ढूंढा गया और इसमें काम आया पीठ वाले रिज और वो इलाका जहां इनसे शेर और चीते खदेड़े जाते थे, और ऐसे बना नाम Rhodesian Ridgeback. आज शेर का शिकार नहीं होता है, लेकिन गेहुए रंग के Rhodesian Ridgeback आज भी अपनी अग्रेसिवनेस, अपनी आक्रामकता के लिए खूब पसंद किए जाते हैं। एक बात और जानिए, Rhodesian Ridgeback बहादुर होते हैं लेकिन कभी भी स्वभावतः शेर का शिकार नहीं करते हैं, ऑन their own शिकार नहीं करते हैं। उन्हें हमेशा इंसानों ने ही इस काम में लगाया। शेर को जान से मारने का काम जब होता भी था तो वो इंसान ही करते थे। अब Tajinder Pal Singh Bagga ने तस्वीर के साथ कुछ कहा नहीं था और जिन लोगों ने तस्वीर में कुत्तों की प्रजाति बताई उन्होंने भी कुछ नहीं कहा था, लेकिन बग्गा समझ गए। उन्होंने बात संभालने के लिए एक के बाद एक तीन ट्वीट और किए, लेकिन सिचुएशन जो थी वो बन चुकी थी और इसीलिए हमें उसके जिक्र के वक्त रणसा का डायलॉग याद आया। मॉरल ऑफ the story क्या है? मॉरल ऑफ the story ये है कि एक तस्वीर हजार शब्दों के बराबर होती है और उन्हें समझने के चक्कर में कभी-कभी लेने के देने पड़ सकते हैं, जैसे रणसा को पड़े थे और जैसे you know what I mean. Thank you.